दोस्तों क्या आपको पता है, New Year Christmas से पहले होता है? आई? जी मैं फिल्मों की बात का रहूँ, शाडू कान की Happy New Year फिल्म, Christmas फिल्म से पहले आई थी की नहीं? तो हुआ ना, Christmas से पहले New Year? तो अब तक तो आप समझी गए होंगे, विजय सतुपती और कैट्रीना काइब स्टारर मेरी Christmas फिल्म के रिव्यू करेंगे और इस पर डीटेल में चर्चा करेंगे, लेकिन इस से पहले हम आगे बाड़े, अगर आप चैनल पे नए हो और अब तक सब्सक्राइब नहीं किये हो, अब Christmas की इव है, तो मारिया अलबर्ट को अपने घर पर इंवाइट करती है, अब तीरों घर में आते हैं, अचा, चो छोटी बच्ची है, एनी, वो सब कुछ देख तो सकती है, लेकिन कुछ बोल नहीं सकती है, अब Christmas की इव है, दोनों drink करते हैं, और फिर dance भी करते हैं, और dance करते करते हैं, दोनों एक दूसरे के बहुत करीब आ जाते हैं, इसके बाद, वो decide करते हैं, वो कहीं बाहर जाएंगे, अब बाहर कहा जाते हैं, वो काफी interesting है, नौर्मरी लोग कहा जाते हैं, कहीं घुनने जाते हैं, पार्क में जाते हैं, लेकिन ये लोग जाते हैं, कहां पर, एक कबिर स्थान पर, जब मारिया और एलबर्ट घड़ बापस आते हैं, तो उन्हें पता चलता है कि किसी ने मारिया के पती जिरॉम की हत्या करती हैं, और यहीं से कहानी अलग मोड लेती हैं, और इसके आगे मैं नहीं बताऊँगा, क्योंकि I don't want to be this spoiler, समझ रहो, समझ रहो ना? देखी, अगर पॉजिटिब्स की बात करो, तो इस फिल्म के बहुत सर राइटर्स हैं, जिन मेंसे इस फिल्म के ही डिरेक्टर स्रीराम रागवन खुद है, और उनके साथ ओ राइटर्स है, अरिजित विश्वास, पूजा, लड़्धा, अनुप्रिति पांडे, और इन इस फिल्म की किसी ना किसी मोल पड़, सभी करेक्टर आपको सस्पेक्ट लगेगा, कभी लगेगा ये सस्पेक्ट है, तो कभी लगेगा नहीं ये शायद सस्पेक्ट है, और यही तो एसेंस है, किसी भी सस्पेंस ट्रिलर का, next acting, acting is the biggest positive in this film, अगर स्पेशली विजय करेक्टी में देखने को मिलेगी, कैट्रिन अकैप टीट अवंडर्फूल चॉब, direction was very good, मैं पहली बता चुका हूँ, जिस तरीके से सस्पेंस को अन तक बढ़करा रखा गया है, उसके लिए राइटर्स और डेफिनेटली डिरेक्टर को क्रेडिट देना पड़ेगा, सु जैसे अच्छी और अलग किसम की फिल्म में डिरेक्ट कर चुके है, so he understands his audience very well, जिस तरीके से light और shadow को इस फिल्म में यूज़ किया गया है, that created the ambiance, वो देखने में भी आपको मजा आएगा, background music and cinematography also were up to the mark, Sanjay Kapoor in a small role of Ronnie did a good job, he made audience felt his presence, in a cameo role, Radhika Aftey also did wonderful job as usual, she did not have much screen time, but yet she did her job wonderfully, ऐसा लगा, कुछ करेक्टर्स को बहुत जल्दी जल्दी में फिल्म में लाया गया है, और बहुत जल्दी जल्दी में उनका पैकाप भी करवाया गया है, उन करेक्टर्स के ऊपर थोड़ा और ज़्यादा टाइम दिया जा सकता था, specially अगर detailing की बात करू, first time थोड़ा अगया है, दोस्तों पेडरिक डर्ट की बुक ला मॉंटी चर्च पर अधरिक, मेरी कुस्मस फिल्म, 60 कोड में टिप्स, फिल्म और मैच बोक्स पिक्चर्च की बैनर्स के तले बनी है, अफ्टर दे टू, तिस फिल्म हस आंड 9.37 कोड ने इन इंडिया, और मेरे दरब से इस फिल्म को 3 studs out of 5 दूंगा, फिलाल मैंने वीडियो में इतना ही, अगर वीडियो अच्छी लगी है, तो लाइक, शेयर और कॉमेंट और सापने चैनल को भी सब्स्क्राइब कर लेना, चैहित!